चोटो को प्यार पड़ो को नमस्कार आईए शुरू करते हैं अपनी वीडियो की शुरुआत आज हम करेंगे 40 ऐसे फेक्ट्स के बारे में जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे ऐसे फेक्ट्स जो शायद ही आपने कभी सुने होंगे वीडियो को एंड तक जरूर देख कारण है कि आपके शरीर में भले ही धूल आती हो मगर कुछ दिनों में घर में रखी चीजों परूल लग जाती है वह दूल तो कम होती है जादे आपकी ड्राय Sky होती है क्लिकिए 27 दिलों है आपके शरीर छोटी-छोटी iskin कनो की रूप में निकल जाती है आपके शरीर के 70% हड्डिया पानी से बनी होती, मगर आपके पानी से बनी कठोर हड्डिया कॉनक्रीट से चार गुला जादा मजबूत होती है आपके शरीर में इतना फैट यानी चर्वी होती है जिससे साथ साबुन बनाये जा सकते हैं और ये आम व्यक्ति की बात कर रही हूं मैं एक आम व्यक्ति अपनी पूरी जिन्दकी में लगबक 33,000 किलो जितना खना खा जाता है जो लगबक 7 हड्डियों के वजन जितना होता है हमारे दिमाग में याददार शमता लगबक 4 टेराबाइट या यूं कहें 4000 GB या 40,000,000,000,000,000 जितनी होती है आपको कोई भी काम करना है तो आपका दिमाग आपके हाथ या पैर को एक तरीके का सिगनल या मैसिज भीजता है जिसके बाद आपके शरीर का वो हिस्सा जो काम करना शुरू करने लगता है मगर क्या आप जानते हैं हमारा दिमाग हमारे शरीर के अंग 270 किलो मीटर प्रती घंटा की स्पीड से जानकारी भेजता है और हमारे दिमाग में लगबग एक हिस्से से दूसरे हिस्से में जानकारी 322 किलो मीटर प्रती घंटा की स्पीड से घुमती है ये स्पीड आपको शयद कम लग रही होगी मगर हमारे चोटे से शरीर के लिए ये स्पीड बहुत जादा होती है हमारे शरी में सबसे जादा मेहनत हमारे दिल करता है एक दिन में हमारा दिल लगबग एक लाग बार धड़कता है और पूरी जिन्दगी में लगबग 200 करोड 12 हमारी जिन्दगी के 70 से 80 साल तक दिल बिना रुके धड़कता रहता है तो भगवान से हमारी यही उमीद है जो आपका दिल है प्यारा से वो हमेशा सुरक्षित रहे एक आम व्यक्ति रोजाना 11,000 लीटर जितनी हवा सास के रूप में लेता है और पूरी जिन्दगी में लगबग 32 करोड लीटर जितनी सास ले चुका होता है यह उतना होता है जितना दो होट एर बलून भरे जा सकते हैं गाना सुनते हैं वक्त आपके दिल की धडकन, गाने की म्युजिक जैसी धडकने की कोशिश करती है आपका blood pressure कम हो जाता है जब relaxing या दर्ध भरे music सुनते हैं blood pressure बढ़ जाता है जब आप जोश वाले music या DJ वाला music सुनते हैं यही कारण है उस्पिटल में पेशन्ट के दिल को ठीक करने के लिए पेशन्ट को रिलेक्सिंग या इमोशनल म्यूजिक सुनाया जाता है 107.5 डिगरी फैरनाइट से जाधा बुखार होते ही इंसान का दिमाग बुरी तरह से डैमेज हो जाता है तो अगर किसी का बुखार 106 या 160 डिगरी के आसपास है तो आपको तुरंत डॉक्टर के ले जाना चाहिए अगर आपको पहचानना है कि सामने वाला सच बोल रहा है या जूट बोल रहा है तो उसके बोलते वक्त आप उसकी आखों को देखें अगर वह बार-बार आंग झखका रहा है तो जादा संभावना है कि वह झूट जो बोल रहा है 10 साल पहले आपके शरीर में जो हड्या थी वह नहीं रही क्योंकि हर 10 साल में हमारा शरीर की सारी हड्या धीरे-धीरे बदल जाती आपके शरीर के अंदर उपर लगबग 2 kg जितने बैक्टेरिया होते हैं आपके आखों के बीच का हिस्सा जिसे हम कॉल्मिया कहते हैं वो आपके शरीर का एक मात्र ऐसा हिस्सा है जो आपके शरीर के खून का इस्तमाल नहीं करता दरासल वो हवा से सीधे ऑक्सीजन खीचता है और आपको देखने में मदद करता है मगर आपको ऐसा भी लगता है क्या आपके हाथ की छोटी उंगली की बहुत जादर ज़रुवत नहीं है तो हम आपको बता दे कि आप गलत है आपके हाथ में 50% शक्ती आपकी छोटी वाली उंगली में होती है अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप अपनी छोटी वाली उंगली को सीधा रखते मुक्का बंद करके बताओ ठंडी लगे तो सबसे पहले आपने माते को डखें क्योंकि हमारा शरीर की 80% गर्मी सिर के रास्ते से ही भार निकलती है आपके left side का दिमाग आपके right side के शरीर को समालता है और right side का दिमाग आपके left side के भाग को समालता है जो लोग left hand यानी बाय हाँ से सब काम करते हैं वो लगबग 9 साल कम जीते हैं उनसे जो right hand से काम करते हैं यानी की दाय से यह शाय इसलिए हो सकता है क्योंकि जायतार मशीन right-handed log के लिए बनी होती है और उसे इस्तिमाल करते वकि left-handed log से गलती हो जाती है आपके आखो को बचाने वाली अपर की muscles आपके शरी के सबसे तेज काम करने वाली muscles होती है एक second में 4-5 बार बंद और खुल जाती है इंसान प्रित्फी का एक मात्र ऐसा जीव है जो फीलिंग इमोशन की वज़े से रो सकता है मतलब आप कह सकते हैं कि आप एक मात्र धर्ती पे ऐसे जीव है जो रो तुडू है गजब की बात है ना इंसान को 90% बिमारी चिंता की वज़े से होती है आप सास लेते हुए खाना नहीं निगल सकते हैं जिस बच्चे ने अभी तक जनम नहीं लिया वो बच्चे तीन महिने तक सास लेते हुए ही खाना खाते हैं आज तक किसी को नहीं पता हमारी उंगलियों में निशान क्यों होते हैं या आपके हातों से पानी को नीचे गिरने में help करते हैं या किसी चीज को grab करने के लिए भी help करते हैं मगर इनका आपके हात में main purpose क्या है वो आज तक नहीं पता चला हिचकी बहुत दिनों तक कोई रोक सकता है हिचकी सबसे जादा दिन तक रोकने का world record चार्ज जो बोन के पास हैं जिन्होंने अट सर साल तक लगतार बिना रुके हिचकी आती रही उन्हें आप कितनी भी कोशिश कर लीजिए आप छीकते वक्त अपनी आखों को खुला नहीं रख सकते ये एक मित है कि छीकते वक्त हमारा दिल बंद हो जाता है लेकिन सचाई ये नहीं है हमारा दिल शीकते वक्त धीरे हो जाता है मगर रुकता नहीं है ए ratpalen में ट्रैवल करते वक्त आपके बाल दुगनी तेजी से बढ़ते हैं जो लोग ऐसलरों करते हैं वह लों बाल जल्दी-जल्दी लगबग 18-18 करोड सेल्स होते हैं लगबग एक आम इंसान 5 साल जितना समय खाने में देता है और लगबग 1 साल जितना समय उस खाने को पचाने में देता है यही नहीं टॉलेट के अंदर कुछ लोग अपनी आखों के हिलने की आवाज सुन पाते हैं क्या आपने भी सुनी है क पॉमेंट बॉक्स में जरूर बता है आपकी आखों के उपर इस्तित आईब्रो से आपका वहवार पता चलता है आपकी परस्नेलिटी का पता चलता है अगर आपके आईब्रो सीधी है तो आप एक साफ और सीधे बात करने वाले व्यक्ति हैं अगर आपके आईब्रो थोड 20 मिनट में उबल सकता है आपके दिमाग का 80% हिस्सा पानी से बना होता है आपके लंग्स आपके शरीर का एक मात्र ऐसा हिस्सा है जो किसी भी हड़ी के साथ जुड़े हुए नहीं होते मतलब लटके रहते हैं अगर आपके साथ ऐसा हुआ है सोने के कुछ देर बाद आप बो बड़े जीव नहीं है मगर हम प्रित्वी के किसी भी जीव से सबसे जादा देर तक दोड़ सकते हैं जानवर तेज दोड़ते हैं मगर वो जल्दी ठक जाते हैं और हम धीरे दोड़ते हैं मगर हम जल्दी नहीं ठकते मुस्कराने से महनत कम लगती है गुस्सा होने के तु दिमाग का सिर्फ असी पर्तिशत ही इस्तिमाल करते हैं और सोते वक्त हमारे दिमाग दस पर्तिशत से जादा यूज होता है आप चाहें तो असानी से अपने दिमाग का 80-90% यूज कर सकते हैं और कई लोग कर भी चुके हैं यह वीडियो आपको पसंद आई होगी ऐसी और र और चैन सब्क्राइब जयाश्री रहाम